ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਬਿਨਾਂ ਕਰੀਮ ਪਾਏ ਕਰੀਮੀ coffee ਬਣਾਉਣਾ ਸਿਖਾਉਣਾ। ਇਹ ਬਣਾਉਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਸਾਨ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਸਟਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਵਾਲੀ coffee ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। मैं जी दो तरीके आप लोगों के साथ शेयर कर कर रहा हूँ। ਇੱਕ ਜੀ machine ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣਾ ਸਿਖਾਣਾ ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਜੀ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਜੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਟੈਕਸਚਰ ਤੁਸੀਂ ਬਣਾਉਣਾ ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈਣਾ, ਸਟੋਰ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਮਜ਼ੇ ਉਡਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ठीक है ना। तो बनानी शुरू करते हैं, अपनी coffee की जानिब चलते हैं। ਇੰਨੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਈਆਂ ਸਨ ਕਿ ਜੀ ਮੈਨੂੰ coffee ਬਣਾਉਣਾ ਸਿਖਾਓ, ਸਾਨੂੰ coffee ਬਣਾਉਣਾ ਸਿਖਾਓ। ਪਰਸਨਲ ਮੈਸੇजेस ਆने ਲੱਗ ਗਏ ਜੀ ਹੁਣ coffee ਦੀ ਰੈਸਿਪੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਜੀ ਫਿਰ ਦੇਣਾ। तो अपनी वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सारे ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे और जी मज़े में होंगे। सबसे पहले जी मैंने एक जार ले लिया है, ठीक है। ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਛੰਨੀ ਲੈ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਲਓ, ठीक है। तो जी तीन चम्मच चीनी के ले लिए हैं और साथ में जी मैंने तीन चम्मच coffee के ले लिए हैं, ठीक है। तो जी ये coffee है और चीनी है, साथ में जी थोड़ा ਜਿੰਨਾ ज़रा ਜਿੰਨਾ गर्म पानी, ठीक है। गर्म पानी आपने डालना है, तभी आपकी coffee ना सही तरह से फूलेगी और इसकी क्रीम बनेगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो ये दोनों चीज़ें डाल के, coffee और चीनी, ठीक है, हम वज़न डाल दिए। तो जी साथ में थोड़ा सा पानी डाल दिया इसमें, तकरीबन ना तीन से चार टेबल स्पून पानी के, ठीक है, नीम गर्म पानी आपने लेना है। बाद में जी ये beater है मेरे पास, इलेक्ट्रिकल beater, इसके साथ ना आपने इसको ਚੰਗੀ तरह ना बीट कर लेना, ठीक है, इस तरह से। अच्छा ये मैंने जार में क्यों डाला है? जार में इसलिए डाला है, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉੱਡ ਉੱਡ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਉੜਾ ਪਰਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਹੋਇਆ ਕੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਦੱਸਣਾ। ये देखें, मैंने एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ और दूसरे हाथ से मैंने beater पकड़ा हुआ। वो जब थिक होने लग गई ना, ये आहिस्ता आहिस्ता थिक होने लग जाती है, ਤੇ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਵੇਖੋ ਕੀ ਗਾਹ ਲੱਥ ਗਿਆ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਸਾਰਾ ਗੰਦ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ। ਵੇਖੋ ਜ਼ਰਾ, वो ना जार जो था ना ऐसे ਘੁੰਮ ਘਮੇਰੀਆਂ ਖਾਣੇ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਝੂਲੇ ਲੈਣ ਲੱਗ ਪਿਆ ਤੇ ਇਹ ਵੇਖੋ ਸਾਰੀ coffee ਬਾਹਰ ਡੁੱਲ ਗਈ। ਸਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਨਹੀਂ ਡੁੱਲੀ ਸੀ। मैं पहले एहतियात कर रहा था कि जी coffee ਬਾਹਰ ਨਾ ਗਿਰੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਾਰ ਆਪ ਹੀ ਘੁੰਮਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਲਡ ਕਰ ਲਿੱਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਫੜ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਤੇ ਫੇਰ ਨਾ ਉੱਡਣ ਲੱਗ ਪਵੇ, ਇਹਨੂੰ ਸਰਦੀ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਪਈ ਸੀ। अच्छा जी ये देखिए, पहले पानी होता है, फिर झाग बनती है, फिर आहिस्ता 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 जो machine है ना, machine में ना तकरीबन दो से तीन मिनट लगते हैं और ये टेक्सचर तैयार हो जाता है, ठीक है। अभी इसको थोड़ा सा और मज़ीद बीट करेंगे तो ये मज़ीद क्रीमी इसका ना टेक्सचर होने लग जाएगा, ठीक है। तो जी ये गर्म दूध किया, ਚੰਗੀ तरह से इसको उबाल लिया दूध को, ਤੇ ਫਿਰ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੱਪਾਂ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਦੁੱਧ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚਮਚ ਜਾਂ ਫਿਰ ਦੋ ਦੋ ਚਮਚ, ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਟਰੋਂਗ coffee ਪੀਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, वो दूध के अंदर डाल के उसको मिक्स कर दिया और जी ये आपकी coffee तैयार होगी। चलें जी नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। एक मैंने वीडियो बना ली और जी अब ये सेकंड शॉट है मेरा, मतलब कि ये उसी दिन नहीं था, ये मैंने तीन दिन मतलब कि शॉट बनाया था डिफरेंट डिफरेंट डेज़ में, ठीक है, गैप दे दे के। ਜਦੋਂ ਨਾ ਮੁੱਕ ਗਈ ਸੀ ਨਾ coffee, ਫਿਰ ਮੈਂ दोबारा दोबारा बनाना सिखाया। मैंने कहा चलो तीन दफ़ा बनाना सिखाता हूँ ताकि ना अच्छी तरह समझ लग जाए। अब ये मैंने खुला बाउल ले लिया लकड़ी का, ठीक है। इसमें मैंने ना फिर से तीन चम्मच coffee के डाल दिए और तीन चम्मच चीनी के डाल दिए। अगर आप मीठा पीना कम चाहते हैं ना कि जी नहीं मैं नहीं पी सकता ये तो वो, ठीक है, तो आप चीनी कम डाल सकते हैं, ठीक है। ना भी पाओगे तो खैर है। उसके अंदर आपने ना coffee डाल देनी है और थोड़ा सा गर्म पानी डालना है। गर्म पानी मैं फिर बता रहा हूँ ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो ये क्रीमी टेक्सचर नहीं आएगा। ये देखें जी, ये दो से तीन मिनट लगे और ये ਚੰਗੀ तरह क्रीमी शेड आ गया सारा इसका, ठीक है, शेड नहीं टेक्सचर आ गया। और ये मैं आपको उल्टा करना दिखा रहा हूँ कि इतना थिक बन गया, ये इतना थिक होना चाहिए। इसको आप स्टोर भी कर सकते हैं किसी जार में या किसी बर्तन में, फ्रिज में रख लें। आराम से निकाला, दो चम्मच ਪਾਏ coffee ਦੇ कप के अंदर, तो जी बस ਤੁਹਾਡੀ coffee ਤਿਆਰ, ਕਿਸੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਜਾਣ ਦੀ ज़रूरत नहीं, ठीक है। तो जी ये हो गया रेडी। अच्छा मैं बार बार उल्टा करके दिखा रहा, ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਸ ਕਰਾਂ ਕਿਤੇ ਵਾਕਈ ਨਾ ਡੁੱਲ ਜਾਵੇ। <laughs> अच्छा ये गर्मा गर्म ताज़ा ਦੁੱਧ, ठीक है, ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ना दो चम्मच मैंने डाल दिए coffee के, ठीक है। आप एक भी डाल सकते हैं, आप डेढ़ चम्मच भी डाल सकते हैं। अगर स्ट्रॉन्ग पीना चाहते हैं ना coffee तो आप दो चम्मच डालें, ठीक है। आराम आराम से इसको ना इस तरह से मिक्स करना है, ਐਵੇਂ ਆਰਾਮ ਆਰਾਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਪੀਡਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨੀਆਂ, नहीं तो ਦੁੱਧ ਤੁਹਾਡਾ ना ਬਾਹਰ ਡੁੱਲ जाएगा और जी जो हमारी coffee है ना उसका फिर मज़ा नहीं आएगा आपको, ठीक है। तो जी ये हो गई machine के साथ। ये आपको ना मैंने machine के साथ बनानी सिखाई है। जिन जिसके पास ना इलेक्ट्रिकल beater है ना तो जी वो ना ये स्पीडों में बना सकता है। वो Hand beater भी एक होता है छोटा सा आजकल चला हुआ है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी में बनाता होता हूँ ज़्यादातर। और जी ਜਦੋਂ ਇਹ machine ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈਗੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਾ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਉਣਾ ਸਾ। अच्छा जिन जिन के पास Hand beater नहीं है ना इलेक्ट्रिकल, वो ना हाथ के साथ भी बना सकता है, मतलब कि पहले भी ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ बनाना <laughs> मतलब कि बिना machine के यूज़ कर सकते हैं हम इसको coffee बना के। ये जी ऊपर मैंने थोड़ा सा ਧੂੜਾ डाल दिया सूखी coffee का, ठीक है। ਇਹ ਉੱਤੇ ਚਾਟ ਮਸਾਲੇ ਦਾ ਧੂੜਾ ਨਾ ਲਾ ਦੇਣਾ ਕਿਤੇ ਕਹੋ कि थोड़ा ज़्यादा मज़ा आएगा, ऐसा नहीं, coffee का ही करना है, ठीक है। तो जी ये मेरी coffee रेडी हो गई है। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੀ ਕੇ ਵਿਖਾਨਾ, बड़ी मज़ेदार ਤੇ खुशबूदार और जायकेदार, क्या बात है, कमाल हो गया, कमाल हो गया। ਅੱਛਾ ਮੇਰੀਆਂ ਮੁੱਛਾਂ ਤੇ ਵੀ ਲੱਗ ਗਈ <laughs> माशाल्लाह जी। चलो जी नेक्स्ट वीडियो की तरफ चलते हैं, मतलब कि नेक्स्ट ट्रिक की तरफ चलते हैं। फिर से हमने जी ज़रा सा पानी डाल लेना इसके अंदर, बिल्कुल ज़रा सा डाला, तकरीबन टू टेबल स्पून। और जी मैंने तीन चम्मच डाल दिए इसके अंदर चीनी के, थ्री टेबल स्पून चीनी के। और ये जी coffee का जार ख़त्म हो गया था, मैं छोटे वाला लेके आया हूँ अब, तो ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ खोलना याद ही नहीं रहा। अच्छा जी इसको खोल लेते हैं। और जी आपने ना बस रेस्टोरेंट वाली स्टाइल जो है ना, आपने वो वाली coffee बना लेनी है, ठीक है। तो एक दफ़ा ना मैं गया, एक दफ़ा नहीं काफ़ी दफ़ा गया वहाँ, लेकिन coffee पीने स्पेशल एक दफ़ा गया था अपने दोस्त के साथ। ਉੱਥੇ ਬਣ ਗਿਆ ਬਾਈ ਸੌ ਰੁਪਈਆ ਬਿੱਲ ਦੋ ਕੌਫੀਆਂ ਦਾ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਗੁੱਸਾ ਚੜ੍ਹਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇੰਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਇੰਨੇ ਬੜੇ ਜਾਰ ਆ ਜਾਣੇ ਸਨ ਮੇਰੇ, और इतनी देर मैंने मतलब कि काफ़ी देर ਲੰਘਾ ਲੈਣੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੈਰ ਛੱਡੋ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, एक्सपीरियंस हो गया बाहर का। तो ये घर में भी ना बड़ी आसानी से बन जाती, ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਮੇਰਾ ਨਾ ਇੱਕ ਦੋਸਤ ਹੈਗਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਲੱਗੇ ਦੁੱਧ ਦੀ ਚਾਹ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੀਣੀ। ਕਹਿੰਦਾ coffee ਦਾ ਟੇਸਟ ਐਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਨਾ ਦੁੱਧ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ। <laughs> ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਨਾ ਕਰ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ख़राब कर। अच्छा जी, तो सेम उसी तरह से तीन चम्मच मैंने चीनी के डाले, तीन चम्मच मैंने डाल दिए coffee के और तीन से चार टेबल स्पून गर्म पानी के डाल दिए, ठीक है। आपने फोक लेना है, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਂਟੇ ਵਾਲਾ ਚਮਚਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਐਵੇਂ ਸ਼ੋਖੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਖਾਈਦਾ ਹੈ ਨਾ, जिससे आप पिज़्ज़ा खाते हैं आराम आराम से दूसरों के सामने, ਉਂਝ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਲਪੇਟ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। तो <laughs> ये ना इस तरह से आपने बनाना है coffee का टेक्सचर कि इसको ना इस तरह से जैसे अंडा नहीं फेंटते, ਫੈਂਟੀ ਜਾਣਾ ਫੈਂਟੀ ਜਾਣਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗਣ ਲੱਗਾ। मैं ऑफिस से आया हुआ था तो मैंने शर्ट भी नहीं उतारी, ये वाला शूट मैंने बनाना स्टार्ट कर दिया। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਤੇ ਸ਼ਰਟ ਹੀ ਨਾ ਗੰਦੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਲਾਹ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਪਰਾਂ ਸੁੱਟਾਂ। ਸੁੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਸਾਈਡ ਤੇ। अच्छा जी, तो फिर से इसको पकड़ा, इसके साथ पूरी कुश्ती करनी पड़ती है। इस पे ना थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, तकरीबन आधा घंटा भी लग सकता है, ठीक है। तकरीबन आधे घंटे ना ये मतलब कि ना इतना ये ना ले लेता है, आधा घंटा। तो ये देखें, पहले थोड़ी थोड़ी सी झाग बनेगी, पानी होगा ना सबसे पहले उसका टेक्सचर, बाद में इसकी झाग बननी शुरू हो जाएगी इस तरह से, ठीक है। तो झाग बनेगी, उसके बाद ना इसका ना वो जैसे चॉकलेट सिरप होता है ना उस तरह से बनना शुरू हो जाएगा। फिर इसको फेंट फेंट के फेंट फेंट के फेंट फेंट के ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਪਾਗਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਉਦੋਂ ਇਹ ਬਣਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਬਣਾਂਗੀ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਪੀਣ ਦਾ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਜ਼ਾ नहीं आएगा। ये देखें जी, इसका टेक्सचर चेंज होने लग गया, होने लग गया, होने लग गया, होने लग गया। चलो जी, इसको बस आपने फेंटते जाना, फेंटते जाना, ठीक है। तो फेंट फेंट के फेंट फेंट के ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਐ ਲੋ ਜੀ, ਐਵੇਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ੂਟ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਫੈਂਟੀ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਫੈਂਟਾ ਗਿਆ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਐਵੇਂ ਹੀ ਚਲੀ ਜਾਏਗੀ। ये देखें जी, पूरी थिक हो गई है ज़बरदस्त किस्म की। इस तरह से आप इसको बना सकते हैं और आप इसको फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। <clears throat> तीन से चार दिन, पाँच दिन तक आप इसको ना हफ्ता मतलब कि ना एक हफ्ता आपका ईजीली गुजर जाता है, ये ख़राब नहीं होती। इसको आपने फ्रिज में रखना है, ठीक है। तो ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ गर्म नहीं करना। दूध आपका ना फुल गर्म होना चाहिए, कप में उबलता उबलता दूध होना चाहिए। और आपने ना एक से डेढ़ चम्मच उस coffee का ना कप के अंदर डाल देना और उसको मिक्स कर देना और आपका ना टेक्सचर तैयार हो जाएगा। ये देखें जी, ये मैंने भी जार में बना के ये बाउल में बना के रख दिया, ठीक है। तो जी इसको आप ना इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसकी खुशबू ਮੈਂ ਕਹਿਨਾ ਵਾਹ ਵਾਹ, ਐਡੀ ज़बरदस्त ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਸੀ। तो जी फिर से ਗਰਮ ਦੁੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਾ ਕੇ ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਤੇ ਪੀ ਜਾਣੇ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी, मेरी मेहनत भी आपको पसंद आई होगी। और जी Ghulam Ali Foods को सब्सक्राइब कर लें, फॉलो करें और लाइक करें, शेयर करें। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फेसबुक पे एक लाख फॉलोअर्स हो गए हैं। ये सब कुछ जी अल्लाह पाक की करम नवाजी से और आपकी वजह से हुआ है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।